jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। सीएम Hemant आज दिल्ली में पीएम के साथ सम्मेलन में लेंगे हिस्सा। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज दिल्ली में हैं। देश के मुख्यमंत्रियों और उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों का संयुक्त सम्मेलन आयोजित है। इस सम्मेलन में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार शाम नई दिल्ली पहुंच गए हैं। बता दें, दिल्ली के विज्ञान भवन में हो रहे इस सम्मेलन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। सम्मेलन में राज्य के मुख्यमंत्रियों को अपनी बात रखने का मौका मिलेगा। पूरे Jharkhand की नज़र इस बात पर टिकी है कि हेमंत सोरेन पीएम के सम्मेलन में Jharkhand का प्रतिनिधित्व कैसे करते हैं। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री ने शुक्रवार की शाम हैदराबाद से ही नई दिल्ली की उड़ान भरी है। लातेहार में नाबालिग की शादी, 400 बारातियों पर केस। नाबालिग की शादी कराने पर शुक्रवार को लातेहार थाना में बीडीओ मेघनाथ उरांव ने लड़की के माता पिता समेत 400 बाराती पर प्राथमिकी दर्ज कराई है। मामला सदर थाना क्षेत्र के नावागढ़ गांव का है। बता दें, बीडीओ ने थाना में दिए आवेदन में कहा है कि 27 अप्रैल को कुर्रा की नाबालिग ने नावागढ़ निवासी होरिल साव के पुत्र सुभाष कुमार प्रसाद की शादी तय हुई थी। इसकी सूचना चाइल्ड लाइन के जिला समन्वयक आशुतोष कुमार से उन्हें मिली। उन्होंने तुरंत पंचायत सेवक संतोष उरांव के माध्यम से परिजनों को शादी कराने को लेकर समझाया। उन्होंने खुद लड़की के घर पहुंचकर माता-पिता से बात कर बाल विवाह प्रतिरोध अधिनियम 2006 के बारे में जानकारी दी। साथ ही बच्ची के सारे कागजात लेकर शादी नहीं करने की बात कही थी। बिस्किट खिलाने के बहाने पाँच साल की मासूम से दुष्कर्म। रांची जिले के चान्हो थाना क्षेत्र में पाँच साल की एक बच्ची के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। इस मामले को लेकर प्राथमिकी दर्ज कराए जाने के बाद पुलिस ने दुष्कर्म के आरोपी पंद्रह वर्षीय नाबालिग को गिरफ्तार कर लिया है। घटना शुक्रवार दोपहर करीब तीन बजे की है। बताया जा रहा है कि घर के बाहर खेल रही मासूम बच्ची को बिस्कुट खिलाने के बहाने आरोपी ने छत पर ले जाकर दुष्कर्म किया। रांची समेत कई जिलों में बारिश के आसार। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदल गया है। तपती गर्मी के बीच आसमान में बादल छा गए हैं। इससे लोगों को राहत मिली है। बता दें, रांची, गुमला, खूंटी, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार, पलामू, सरायकेला, खरसावां, धनबाद, गिरिडीह, Kodarma एवं हजारीबाग जिले के कुछ भागों में मेघ गर्जन के साथ बारिश की संभावना है। इस दौरान वज्रपात की आशंका है। मौसम विभाग की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। पंचायत चुनाव प्रचार प्रसार कार्य शुरू। राज्य में पंचायत चुनाव के पहले चरण के लिए प्रत्याशियों को चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिया गया है। बता दें, पहले चरण के लिए सोलह हजार सात सौ पदों के लिए कुल उनचालीस हज़ार पाँच सौ तेरह उम्मीदवार चुनावी दंगल में उतरे हैं। जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति सदस्य, मुखिया व वार्ड सदस्य के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा जारी चौबीस चौबीस चुनाव चिन्हों में से प्रत्याशियों को उनके नाम के वर्णानुक्रम में आवंटित किया गया है। बता दें, पहले चरण में इक्कीस जिलों के बहत्तर प्रखंडों व ग्यारह सौ सत्ताईस पंचायत क्षेत्रों में चौदह मई को वोट डाला जाना है। चुनाव चिन्ह आवंटन के बाद अब प्रत्याशियों द्वारा प्रचार अभियान शुरू किया जाएगा। जेएमएम का बीजेपी पर बड़ा आरोप। झामुमो ने माइनिंग लीज मामले को लेकर भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी व पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के खिलाफ मोर्चा खोला है। भाजपा राज्य सरकार को अस्थिर करने का एजेंडा चला रही है। रघुवर दास व बाबूलाल मरांडी सत्ता के लिए हाय तौबा मचा रहे हैं। झामुमो विधायक सुदिव्य कुमार सोनू और पार्टी के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य शुक्रवार को भाजपा नेताओं पर जमकर बरसे। विधायक श्री सोनू ने कहा कि रघुवर दास के पाँच साल के शासनकाल में क्या क्या हुआ सबके सामने है, चाहे वो मैन हट या चाहे टॉफी टी शर्ट या अन्य मामले की जांच चल रही है। यूक्रेन रूस युद्ध बंद नहीं हुआ तो Jharkhand पर पड़ेगा गहरा प्रभाव। रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध का असर Jharkhand में खाद की आपूर्ति पर पड़ सकता है। केंद्र ने Jharkhand सरकार को भी इससे अवगत कराया है। केंद्र ने राज्य सरकार से कहा है कि इस वर्ष खरीफ के मौसम में खाद की आपूर्ति पर विशेष नजर रखने की जरूरत है। किसानों को इसके विकल्प की जानकारी देने की आवश्यकता है। इसे लेकर सोमवार को केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर फिर राज्यों के साथ समीक्षा करने वाले हैं। बिजली कटौती से Jharkhand में हाहाकार। Jharkhand में लगातार की जा रही बिजली कटौती से हाहाकार मचा है। इस बीच दामोदर घाटी निगम ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देशानुसार अतिरिक्त बिजली मुहैया कराने की दिशा में शुरुआत कर दी है। शुक्रवार से डीवीसी ने 50 मेगावाट अतिरिक्त बिजली की आपूर्ति आरंभ कर दी। इससे स्थिति में थोड़ा सुधार दिखा है। बिजली वितरण निगम ने डीवीसी को बकाया मद में तीन सौ बत्तीस करोड़ रुपए का भुगतान कर दिया है। डीवीसी अपने कमांड एरिया के सात जिलों में 550 मेगावाट बिजली की आपूर्ति कर रहा है। साल का पहला सूर्य ग्रहण आज। इस साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है। बता दें, तीस अप्रैल को वर्ष 2022 का लगने जा रहे सूर्य ग्रहण को लेकर लोगों में खासी उत्सुकता देखी जा रही है। हालांकि यह सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखेगा। बावजूद इस खगोलीय घटना को लेकर ज्योतिषविदों की अपनी मान्यताएं हैं। आमतौर पर किसी भी तरह से सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण को धार्मिक मान्यताओं के हिसाब से अशुभ माना जाता है। बता दें, तीस अप्रैल दिन शनिवार को लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण करीब चार घंटे तक रहेगा। सूर्य ग्रहण 2022 रात बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर सुबह चार बजकर सात मिनट तक जारी रहेगा।
मंत्री हफीजुल हसन पर गढ़वा में प्राथमिकी दर्ज। Jharkhand के गढ़वा में 28 अप्रैल को बालिका मध्य विद्यालय में आयोजित इफ्तार पार्टी के दौरान हेमंत सरकार के पर्यटन मंत्री हफीजुल हसन ने एक बयान दिया था। इसमें कहा था कि हमारे 20 तो तुम्हारे 80 घर बंद होंगे। इस बयान पर भाजपा भड़क उठी है। बता दें, भाजपा नेता इसे धार्मिक उन्माद फैलाने की साजिश और विवादित बयान बता रहे हैं। यही कारण है कि भाजपा नेताओं ने पर्यटन मंत्री के खिलाफ विभिन्न थानों में प्राथमिकी दर्ज कराने का सिलसिला शुरू कर दिया है। रांची में दो घंटे में होगी बारिश। रांची सहित राज्य के कई जिलों में अगले दो से तीन घंटे में बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने जारी की है। तत्कालीन मौसम चेतावनी जारी करते हुए मौसम केंद्र के पूर्वानुमान पदाधिकारी ने कहा है कि अगले दो से तीन घंटे में हल्के से मध्य दर्ज की मेघ गर्जन के साथ रांची के कुछ भाग में बारिश की प्रबल संभावना है। बता दें, गुमला, खूंटी, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार, पलामू, सरायकेला, खरसावां जिले में भी बारिश को चेतावनी जारी की गई है। मेघ गर्जन के साथ वज्रपात भी हो सकती है। रांची नगर निगम की अपील, यूजर चार्ज न दे शहरवासी। रांची नगर निगम ने शहरवासियों से यूजर चार्ज भुगतान नहीं करने की अपील की है। निगम ने कहा है कि सीडीसी कंपनी या निगम के नाम पर लोग यूजर चार्ज का भुगतान अभी नहीं करें। इसके लिए निगम की ओर से जल्द ही आम सूचना प्रकाशित कराई जाएगी। तब तक कूड़ा संग्रहण के संबंध में किसी भी प्रकार का यूजर चार्ज का भुगतान नहीं दे। दरअसल शहर में डोर टू डोर कूड़ा उठाव का काम कर रही सीडीसी कंपनी को निगम ने टर्मिनेट कर दिया है। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में डाले जाएँगे अंतिम चरण में वोट। Jharkhand में पंचायत चुनाव के लिए चौथे और आखिरी चरण के नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। राज्य के सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने शुक्रवार को निर्वाचन की सूचना प्रकाशित कर दी है। आखिरी चरण के लिए 6 मई तक नामांकन दाखिल किए जा सकते हैं। बता दें, सात और 9 मई को नामांकन पत्रों की जाँच होगी। वहीं 10 और 11 मई तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। 12 मई को उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिया जाएगा। 27 मई को आखिरी चरण के लिए वोट डाले जाएँगे तथा 31 मई को वोटों की गिनती होगी। नज़दीक में सेंटर फिर भी प्रशिक्षु खिलाड़ियों को भेजा जा रहा दूर। करीब तीन साल बाद Jharkhand के चौंतीस आवासीय खेल प्रशिक्षण केंद्रों के लिए एक से चार मार्च तक प्रशिक्षुओं का राज्य स्तरीय ट्रायल लिया गया, लेकिन अब प्रशिक्षुओं को सेंटर आवंटन को लेकर अजीब स्थिति बन गई है। खेल विभाग की ओर से जो सूची निकाली गई है, उसे देखते हुए अभिभावक परेशान हैं और असमंजस में हैं कि वे बच्चों को प्रशिक्षण के लिए भेजे या नहीं, क्योंकि इस बार बच्चों को राज्य के एक किनारे से दूसरे किनारे के सेंटर में भेज दिया गया है, जबकि संबंधित खेल के कई सेंटर पास के जिलों में ही हैं।
दस दिनों में राज्य के 300 थानों में महिला हेल्पलाइन खोलने का आदेश। सीआईडी एडीजी प्रशांत सिंह ने शुक्रवार को सभी जिलों के एसपी व डीआईजी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। इस दौरान Jharkhand के सभी जिलों में चिन्हित 300 थानों में महिला हेल्पलाइन खोलने के लिए 10 दिनों की डेडलाइन तय की गई है। वीसी में कहा गया है कि महिला हेल्पलाइन को लेकर सभी संसाधन उपलब्ध कराए जा चुके हैं। ऐसे में जल्द महिला हेल्पलाइन खोलकर इसका अनुपालन रिपोर्ट तस्वीर के साथ भेजे। इस थानों में महिला पुलिसकर्मियों को प्राथमिकता के आधार पर तैनात किया जाएगा। बता दें कि राज्य पुलिस ने एक सौ बानवे महिला पुलिसकर्मियों की जेंडर सैनिटाइजेशन ट्रेनिंग कराई थी। धन्यवाद।